हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Mathematics का Chapter 7, जिसका नाम है Statistics. अलजेब्रा के ये चैप्टर में मैंने चार प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी करा दिए हैं और Practice Set 7.5 का फर्स्ट एंड फोर्थ क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट लेक्चर में करा दिया था। ये दोनों क्वेश्चंस मीन के थे। आज Lecture 2 में हम लोग ये प्रैक्टिस सेट में से मीन के बाकी सारे क्वेश्चंस कवर कर लेंगे। तो हमने ऑलरेडी मार्क कर लिए थे। यहाँ पे देखो question 7, question 9, question 10 and question 11, ये मीन के क्वेश्चंस बचे हुए हैं। तो आज के लेक्चर में हम लोग ये मीन के क्वेश्चंस खत्म कर देंगे। चलो शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला देख लो। मीन का फॉर्मूला होता है sum of all scores upon number of scores. इसमें से कोई भी दो चीज दी होगी तो आप तीसरी चीज निकाल सकते हो। अगर आपको सम ऑफ ऑल स्कोर्स दिया है, नंबर ऑफ स्कोर्स दिया है, तो वो यूज करके आप मीन निकाल सकते हो। अगर आपको मीन दिया है और नंबर ऑफ स्कोर्स दिया है तो नंबर ऑफ स्कोर्स को यहाँ ले जाना, मल्टीप्लाई करके आप सम ऑफ ऑल स्कोर्स निकाल सकते हो। ठीक है, आप तीन में से ये एक दो तीन, तीन में से कोई भी दो चीज आपको दी होगी तो आप तीसरा चीज ये फॉर्मूला यूज करके आराम से कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, तो ये फॉर्मूला एकदम अच्छे से याद रख लेना है। आपको देखना है कैसे होगा। देखो ये नंबर ऑफ स्कोर्स यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई होगा ना, तो क्या मिलेगा मुझे, mean into number of scores equal to sum of all scores. देखो यहाँ पे ये नंबर ऑफ स्कोर्स को यहाँ भेज दिया तो क्या हो जाएगा, मीन यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, उधर जाके मल्टीप्लाई होगा इंटू नंबर ऑफ स्कोर्स, इस साइड पे सिर्फ सम ऑफ ऑल स्कोर्स बच जाएगा। ठीक है, तो ये सम ऑफ ऑल स्कोर्स को इस तरफ लिख लो और ये दोनों को इस तरफ लिख लो, तो हम लोगों को क्या मिलेगा, सम ऑफ ऑल स्कोर्स का वैल्यू मिलेगा equal to mean into number of scores. ये फॉर्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, टेंशन मत लो, ये यही बेसिक फॉर्मूला में से आया हुआ है, ये जो हमने रटा हुआ था लास्ट टाइम, और ये मैंने आपको एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि मीन कैसे कैलकुलेट करते हैं, कहाँ से आता है ये फॉर्मूला। तो यही फॉर्मूले में देखो सम ऑफ ऑल स्कोर्स का वैल्यू क्या आएगा, mean into number of scores, बहुत यूज होने वाला है। ओके, चलो सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस। सेवेंथ क्वेश्चन दिया है, the calculated mean of 50 observations was 80. It was later discovered that observation 19 was recorded by mistake as 91. अब 50 observations अगर कोई लिख रहा है, ठीक है, एक आप, आप समझिए आपको फोन पे कोई 10 डिजिट का मोबाइल नंबर भी बोलता है तो आप वो 10 डिजिट का मोबाइल नंबर भी दो बार पूछते हो, क्योंकि सामने वाला फटाफट बोलते हैं nine eight seven six five four, तो आपको समझता नहीं है, तो आप शायद गलत नंबर कॉपी कर सकते हो ना। वैसे ही अगर 50 ऑब्जर्वेशन ओरली आपको कोई दे रहा है कि ये 50 ऑब्जर्वेशन से लिखते जाओ जल्दी, 27, 85, 78, फटाफट फटाफट बोलते गए, तो हो सकता है मिस्टेक हो जाए। तो आपने 50 ऑब्जर्वेशन लिए और उसका मीन निकाला 80, लेकिन बाद में पता चला कि जो ऑब्जर्वेशन 19 था ठीक है, आपने उसके जगह पे गलती से 91 लिख दिया, तो क्या हो जाएगा, ये जो हमने कैलकुलेट किया ये तो 91 के बेसिस पे किया, लेकिन 91 तो खुद ही गलत है, 91 नहीं था 19 था। तो हम लोगों को ये गलती सुधारनी है और ये गलती करेक्ट करके उसका करेक्ट मीन निकालना है। तो ये जो मीन है, ये कैलकुलेटेड मीन जो है वो रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? बिकॉज आपने 19 के जगह पे 91 लिख दिया। तो हम लोगों को ये मिस्टेक करेक्ट करके करेक्ट मीन निकालना है। तो ये बहुत बड़े-बड़े नंबर्स हैं, इसलिए मैं पांच छोटे नंबर्स लेके एग्जाम्पल दिखा रहा हूं आपको, फिर हम लोग सिर्फ वो छोटे नंबर्स की जगह पे ये बड़े नंबर सब्सटीट्यूट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे देख लो मैंने क्वेश्चन ही चेंज कर दिया। The calculated mean of 5 observations was 10। मैं सॉल्व करा रहा हूं आपको, ये छोटा क्वेश्चन क्यों लिया ताकि आपको समझ में आ जाए। फिर हम लोग क्या करेंगे, ये इरेज करके जो टेक्स्ट बुक में वैल्यूज दिए हैं उससे सॉल्व करेंगे। ठीक है, अभी लेकिन ये वाले नंबर्स देख लो। The calculated mean of 5 observations was 10। 5 observations थे, उनका मीन 10 आया था। It was later discovered that observation 9 was recorded by mistake as 19। 9 के जगह पे आपने गलती से 19 ले लिया। What was the correct mean? ठीक है, अब ये आपको दिया नहीं है, ये मैंने ऐसे ही एग्जाम्पल लिया है कि देखो ये 5 नंबर उसने आपको बोले थे, लेकिन आपने क्या किया, आपने 4 नंबर ठीक से लिए, पांचवें नंबर पे आप ऑलरेडी थक गए थे तो 9 के जगह पे आपने गलती से लिख दिया 19। ठीक है, इसका एक्चुअल क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं है, ये क्वेश्चन मैंने बनाया है छोटा सा, आपके समझ में आए इसके लिए। इसका मीन कैलकुलेट करो। मीन क्या होता है, इन सबका सम करेंगे, ten plus seven twenty one plus seven twenty eight plus three thirty one plus nineteen fifty. कितने ऑब्जर्वेशन है, 1 2 3 4 5, तो 50 सम था अपॉन 5, 5 वन जार 5 टेन जार आ गया 10। ठीक है, तो ये सब ये आपको नहीं दिया हुआ है। ठीक है, आपको खाली बोला गया है कि mean of 5 observations is 10। आपको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस दिया है, कितने ऑब्जर्वेशंस है और उसका मीन दिया हुआ है। ठीक है, तो आपके पास क्या है, ये मीन दिया हुआ है और नंबर ऑफ स्कोर्स दिए। देखो मीन दिया है 10 और कितना स्कोर्स है, 5 ऑब्जर्वेशंस है ना, तो यहाँ पे 5 आ जाएगा। तो ये फॉर्मूला देखो रीअरेंज करो, नंबर ऑफ स्कोर्स को यहाँ भेज दो तो सम ऑफ ऑल स्कोर्स यहाँ रह जाएगा। सम ऑफ ऑल स्कोर्स का वैल्यू क्या आया, mean into number of scores. ये लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली ऐसा लिख सकते हो, sum of all scores is mean into number of scores. अब अगर ये आपको फॉर्मूला पता है तो आप सम ऑफ ऑल स्कोर्स निकाल रहे हो ना, अगर सम ऑफ 5 स्कोर्स निकालना है तो मीन के जगह पे मीन डालो और नंबर ऑफ स्कोर्स क्या आएगा, 5। तो यहाँ पे 5 थे ना ऑब्जर्वेशंस, स्कोर्स के जगह पे ऑब्जर्वेशन लिख सकते हो आप लोग। ठीक है, और मीन क्या दिया हुआ है देखो, the calculated mean of 5 observations was 10, तो मीन के जगह पे 10 डाल दिया, नंबर ऑफ स्कोर्स कितने हैं 5। ठीक है, ये सेम फॉर्मूला यूज किया है, ऑल के जगह पे 5 आया। ठीक है, कितने स्कोर्स है, नंबर ऑफ स्कोर्स 5 है और मीन 10 दिया हुआ है, तो सम ऑफ 5 स्कोर्स क्या हो गया, 10 इंटू 5 50। ठीक है, अब इसमें जो भी ये सम ऑफ 5 स्कोर्स आया है ये सही है कि गलत?
अगर हमने स्टार्ट में ये निकाला है, ये गलत है, तो ये सम ऑफ 5 स्कोर जो आया वो भी तो गलत होगा ना। तो अभी मुझे इसमें से सही ऑब्जर्वेशन निकालना है, मतलब कि इनकरेक्ट नंबर है, ये 50 गलत है, इसको सही बनाना है। तो कैसे करेंगे? करेक्ट सम ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या होगा? ये 50 में से जो गलत ऑब्जर्वेशन है, कौन सा गलत था? हमने गलती से 19 लिख दिया था, ये सम किया 50 आया, ये 50 में 19 भी अंदर हो गई, तो वो 50 में से मुझे 19 माइनस कर देना है। लेकिन माइनस किया 19, ये तो गलत वाला माइनस किया, जो सही वाला है वो कौन है? सही वाला था 9, 19 गलती से किया था, उसके जगह पे 9 डालना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं ये 50 में से 19 माइनस कर दूंगा और जो सही वाला है वो 9 ऐड कर दूंगा। करेक्ट सम ऑफ ऑब्जर्वेशन ऐसे मिलेगा ना, जो भी इनकरेक्ट सम है ये वाला 50, उसमें से इनकरेक्ट स्कोर 19 जो हम निकाला था वो माइनस कर देंगे और जो करेक्ट है उसके जगह पे ऐड कर देंगे, तो आ जाएगा 40। तो ये मिला आपको करेक्ट सम ऑफ ऑब्जर्वेशन। अभी अगर करेक्ट मीन निकालना है तो कैसे निकालेंगे? मीन का फॉर्मूला तो बहुत ईजी है। करेक्ट मीन क्या होगा? Correct sum of scores upon number of scores. Correct sum हमने 40 निकाला, नंबर ऑफ स्कोर्स हमको पता है कि 5 है, कट करो देखो 5 वन जार और 5 एट जार 40, तो 8 आ गया। तो करेक्टेड मीन क्या आ गया? 8। बहुत ही ईजी है। ये वाला जो पार्ट है ना बच्चों, ये वाला आपको पूरा याद नहीं करना, सिर्फ इतना लिखेंगे ना इधर से ये वाला तो भी चलेगा। अब ये मैंने पिंक जो माइनस ऐसे कैंसिल किया ना, वो देखो क्या है, हमने ये पूरा खाली क्वेश्चन देख के पूरा सॉल्व किया ना, तो करेक्ट मीन क्या आया? 8। मैंने एग्जाम्पल जो लिया था देखो यहाँ पे 5 नंबर क्या थे, 10 11 7 3 9, उसके जगह पे 9 के जगह पे आपने 19 डाल दिया था, इसलिए मीन क्या आया था 10। लेकिन अगर 19 के जगह पे 9 लिया होता तो मीन क्या आता, 10 प्लस 11 21, 21 प्लस 7 28, 28 प्लस 3 31, 31 प्लस 9 40। तो मीन क्या आता? मीन आता 40 अपॉन कितने नंबर्स हैं, 5, 5 वन जार 5 एट जार। दिख रहा है लास्ट में हमने ये 8 ही निकाला है। तो इतना मेहनत क्यों लगा करने को, ये सब करने को क्यों लगा मेहनत? क्योंकि ये दिया नहीं था आपको नंबर्स, आपको सिर्फ ये यूज करके पूरा सॉल्व करना था। ठीक है, अगर यही दे देते तो कितना इजी हो जाता। तो हमने क्या किया, हमने मीन का फॉर्मूला यूज किया, sum of all scores upon number of scores, और फिर उसमें सम ऑफ ऑल स्कोर्स का वैल्यू निकाला, mean into number of scores. कितने स्कोर दिए थे? 5, तो सम ऑफ 5 स्कोर्स क्या हो जाएगा, mean into number of scores, mean था 10 इंटू 5 50। लेकिन ये जो सम आया वो गलत है क्योंकि हमने गलत कॉपी किया था। तो हम लोग क्या लिखेंगे, correct sum of observations is equal to incorrect sum, जो भी इनकरेक्ट सम आया है उसमें से जो भी स्कोर हमने गलत रिकॉर्ड किया, 9 के जगह पे 19 किया था ना, तो 19 गलत है तो 19 को माइनस कर दिया, उसमें से निकाल दिया, और 9 सही था तो 9 को ऐड कर दिया। ऐड करके सब करके 50 माइनस 19 कितना आ जाएगा, देखो यहाँ पे माइनस नाइनटीन प्लस नाइन हो जाएगा माइनस टेन, फिफ्टी माइनस टेन हो जाएगा 40। करेक्ट मीन क्या आएगा, जो भी करेक्ट सम आया है 40 अपॉन नंबर ऑफ स्कोर्स तो वही हो रहेगा 5, ठीक है, तो डिवाइड बाय 5 किया तो आ गया 8। ओके, अब ये सेम कॉपी करके जो टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है वो सॉल्व करेंगे। आया ना समझ में? टेक्स्ट बुक में क्या बड़े बड़े नंबर्स दिए थे क्वेश्चन में, चलो देखते हैं वो कैसे आएगा। तो मैंने सेम पहले का सोल्यूशन यहाँ पे कॉपी कर लिया, अब सिर्फ हम वैल्यू रिप्लेस करेंगे। फॉर्मूला क्या था? Sum of all scores is mean into number of scores. कितने स्कोर्स है? स्कोर्स मतलब observation. Calculated mean of 50 observations was 80, मतलब मीन 80 आ रहा है, observations कितने हैं 50। तो हम लोग यहाँ पे ये क्या कर देंगे, कितने स्कोर्स हैं 50 स्कोर्स हैं, तो स्कोर्स के जगह पे 50 डाल देंगे। और मीन कितना है, mean multiplied by number of scores है ना, मीन है 80, तो 80 से मल्टीप्लाई किया क्या आ जाएगा, 8 इंटू फाइव आ जाएगा 40, फिर इसका एक जीरो, इसका एक जीरो, तो हो जाएगा 4000। ओके, लेकिन ये जो भी सम ऑफ 50 स्कोर्स आया ये गलत है, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया था, 19 के जगह पे 91 ले लिया था। तो हम लोग क्या लिखेंगे, correct sum of observations is, जो भी इनकरेक्ट सम आया उसमें से इनकरेक्ट स्कोर माइनस करेंगे और करेक्ट स्कोर ऐड करेंगे। ठीक है, तो अभी क्या था, यहां देख लो, इनकरेक्ट सम आया है 4000, उसमें से इनकरेक्ट स्कोर माइनस करो। क्या है इनकरेक्ट स्कोर, गलती से आपने 91 लिख दिया था, वो माइनस करो, और क्या होना चाहिए था, 19 होना चाहिए था, तो वो 19 ऐड करो। ठीक है, तो 4000 माइनस 91 प्लस 19 करना है, कैंसिल करके देखो कितना आ रहा है, ये कैलकुलेट करो। 4000 में से आप 4000 में ये 19 ऐड कर दो तो हो जाएगा 4019, उसमें से 91 माइनस कर दो, कितना आएगा, 9 माइनस 1 8, ये 3 हो जाएगा, 10 9 हो जाएगा, 11 माइनस 1 2, ये 9 ये 3, तो यहाँ पे ये कैलकुलेट करके आया 3928। ठीक है, ये क्या है, ये है करेक्ट सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस। अभी आपको करेक्ट सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस मिल गया तो आप करेक्ट मीन निकाल सकते हो। करेक्ट मीन का फॉर्मूला क्या आएगा, correct sum of scores upon number of scores. अगर आपको स्कोर्स में कंफ्यूजन हो रहा है तो स्कोर्स के जगह चुपचाप ऑब्जर्वेशंस लिख दो, दोनों सेम है। ठीक है, उसके लिए आपको मार्क्स कट नहीं होंगे, ऑब्जर्वेशंस लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो करेक्ट सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस हमने क्या निकाला, ये 40 पहले वाले सम का है वो इरेज कर रहा हूँ। करेक्ट सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस है, यहाँ पे हमने निकाला 3928 एंड नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितना था, यहाँ देख लो, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस था 50, तो वो 50 से डिवाइड कर दिया। अब इसको कैंसिल करके आपको सॉल्व करना है। दिख रहा है यहाँ पे क्या होने वाला है, ये पॉइंट में आने वाला है। अभी दोनों नंबर 2 में तो जाते हैं, इसमें देखो लास्ट में 8 है, इसमें 0 है, तो 2 में इसको कट करके देखते हैं हम लोग। ये हो जाएगा 2 टू ज़ार फोर और ये आ जाएगा 1 2 5 ज़ार टेन। या फिर डायरेक्ट 50 से डिवाइड करें क्या, 50 का टेबल तो 25 से भी ईजी होता है, मत करो कट, मैं आपको डिवीजन 50 से ही करके बताता हूँ। तो यहाँ पे साइड में डिवीजन करते हैं, 50 और यहाँ ले लिया 3928। पहले ये तीन डिजिट साथ में लेते हैं। देखो फाइव सिक्स ज़ार थर्टी होता है तो फिफ्टी सिक्स ज़ार कितना हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स ज़ार आ जाएगा 300। तो और बड़ा देखते हैं, फिफ्टी सेवन ज़ार कितना आएगा, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, तो फिफ्टी सेवन ज़ार थ्री फिफ्टी है ना, थ्री फिफ्टी आएगा यहाँ पे, क्योंकि फिफ्टी एट ज़ार क्या आ जाएगा, फाइव एट ज़ार फोर्टी होता है तो फिफ्टी एट ज़ार हो जाएगा फोर हंड्रेड, बड़ा हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लेंगे फिफ्टी सेवन ज़ार थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी। फिफ्टी का टेबल मतलब फाइव का टेबल, खाली एक जीरो एक्स्ट्रा डालना है, तो टू माइनस जीरो आ गया टू, नाइन माइनस फाइव आ गया फोर, ये एट नीचे आ जाएगा, बन जाएगा फोर ट्वेंटी एट। अभी मैंने आपको बताया क्या आएगा, फाइव एट ज़ार फोर्टी होता है, लेकिन फिफ्टी एट ज़ार है तो फोर हंड्रेड आ जाएगा। क्या आ जाएगा यहाँ पे, eight minus zero eight, two minus zero two, ठीक है। फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, डेसिमल डालेंगे एक और इसको टू एट्टी बना देंगे। देखो टू एट्टी मत देखो, ट्वेंटी एट देखो, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव होता है तो फिफ्टी फाइव ज़ार क्या आ जाएगा, फिफ्टी फाइव ज़ार, देखो फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी फाइव ज़ार में एक एक्स्ट्रा जीरो आ जाएगा, माइनस करेंगे तो जीरो थ्री, ठीक है। इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर देते हैं, मैंने सोचा था बहुत छोटा देंगे, ये टेक्स्ट बुक वाले पागल है, इतना बड़ा कैलकुलेशन दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा जीरो लेंगे, देखो फाइव सिक्स ज़ार अगर मैं लूँगा तो थर्टी आएगा, लेकिन फिफ्टी है ना तो थर्टी नहीं थ्री हंड्रेड आएगा, तो फिफ्टी सिक्स ज़ार हो जाएगा three hundred, three hundred minus three hundred आ जाएगा जीरो। तो आंसर क्या आया, सेवेंटी एट पॉइंट फाइव सिक्स। तो करेक्ट मीन है सेवेंटी एट पॉइंट फाइव सिक्स। ये जो रफ वाला पार्ट है ये आप रफ वर्क में पीछे कर लेना, मैंने यहाँ पे सॉल्व करके बताया क्योंकि काफ़ी बच्चों को डिवीजन में प्रॉब्लम होता है, ठीक है। अगर कट करके करेंगे ना टू ट्वेंटी फाइव ज़ार और ये हो जाएगा टू वन ज़ार टू, टू नाइन ज़ार एटीन, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू फोर ज़ार एट, ट्वेंटी फाइव और वन नाइन सिक्स फोर ऐसा लोगे तो भी आपको आंसर यही आने वाला है, ठीक है। तो टेंशन मत लो, वो भी यूज कर सकते हो। देख लो पूरा क्वेश्चन एक बार, ये मैंने आपको पहले एक इजी एग्जाम्पल लेके सिखाया, फिर जो टेक्स्ट बुक में दिया हुआ था वो एग्जाम्पल लेके आपको पूरा सोल्यूशन बता दिया है मैंने। बहुत ही इजी है ये फॉर्मूला, एक बार आपको दिमाग में घुस गया ना तो ये सारे क्वेश्चंस बहुत इजी हो जाएंगे। डन कर लिया कॉपी नोटबुक में? नेक्स्ट करते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है, the mean of 35 observations is 20, ठीक है, 35 observations दिए, उनका मीन निकाल के दे दिया 20। Out of which mean of first 18 observations, 35 है उसमें से पहले 18 का ऑब्जर्वेशन 15 आया है, कितना मीन, मीन 15 आया, and mean of last 18, last 18 observations का मीन आया 25। फाइंड द एटीन्थ ऑब्जर्वेशन, जो बीच में नंबर है ना, देखो यहां से यहां तक 35 नंबर्स लिखोगे तो एटीन्थ नंबर जो बीच में आएगा ना एग्जैक्ट, एटीन्थ नंबर के आगे यहाँ पे 17 नंबर्स होंगे, यहाँ पे 17 नंबर्स होंगे, 17 प्लस 17 34 प्लस ये एक नंबर 35। तो ये बीच में जो नंबर है ना एग्जैक्ट, वो आपको पूछा गया। एक बार ये देख लो कैसे होगा। यहाँ पे एक एटीन्थ नंबर होगा, नंबर 18 नहीं होगा, 18 उसकी पोजीशन है, ठीक है। उसके इस तरफ होंगे 17 नंबर्स और इस तरफ होंगे 17 नंबर्स, ठीक है। आया समझ में? उसने क्या बोला है, ये पूरे का मीन दिया हुआ है 20। फिर क्या बोला, फर्स्ट 18 ऑब्जर्वेशन, मतलब ये 17 प्लस ये 18, इसका मीन दिया हुआ है उसने 15। फिर लास्ट 18 ऑब्जर्वेशन, लास्ट 18 मतलब देखो ये 17 और ये एक 18, ये 18 का मीन दिया हुआ है 25। आपको क्या फाइंड करना है, आपको फाइंड करना है एटीन्थ ऑब्जर्वेशन, जो 18वां नंबर है ना यहाँ पे 35 नंबर में से, वो आपको फाइंड करना है। बहुत ही ज्यादा ईजी है ये, लेकिन एक बार आपको ये डायग्राम समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि 18 नंबर जो है उसके आगे 17 नंबर है, पीछे 17 नंबर है। तो जब उसने बोला फर्स्ट 18 ऑब्जर्वेशन, तो 17 प्लस ये एक और 18 नंबर का मीन दिया हुआ है उसने 15। लास्ट 18 ऑब्जर्वेशन मतलब देखो लास्ट पीछे से 17 नंबर और ये 18 नंबर, तो ये 18 नंबर का मीन दिया हुआ है 25। तो आपको दिख रहा है ये 18 नंबर जो है वो दो बार आ रहा है, तो आपको वो एटीन्थ ऑब्जर्वेशन निकालना है। ओके, कैसे करेंगे एक बार देख लो। डायग्राम मैं बना रहा हूं, आपको बनाने की जरूरत नहीं है। ये सारे नंबर का मीन क्या दिया हुआ है, ये सारे नंबर का मीन दिया है 20, ठीक है। ये 17 और 18, ये नंबर्स का मीन क्या दिया हुआ है, इनका मीन है 15। दिख रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आप सेम कलर में कर लो, mean of first 18 observations is 15, ठीक है। और अभी जो यहाँ पे नंबर्स हैं, जो ये 18 नंबर हैं, उनका मीन क्या दिया हुआ है, mean of last 18 observations is 25, तो इसका मीन दिया हुआ है 25। मैंने आपको बताया अगर आपको मीन दिया है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन दिया है, तो आप सम ऑफ ऑल स्कोर्स निकाल सकते हो। अभी हमने इसके पहले वाले क्वेश्चन में फॉर्मूला यूज किया, देख लो एक बार फॉर्मूला, ये फॉर्मूला यूज किया ना, मीन का फॉर्मूला है sum of all scores upon number of scores. ये नंबर ऑफ स्कोर्स को यहाँ फेंक दिया, इधर डिवाइड हो रहा था, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, सम ऑफ ऑल स्कोर्स का वैल्यू आएगा mean into number of scores. तो ये फॉर्मूला यूज करके हमको ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, वहां पे यूज करूंगा। तो यहाँ देख लो, sum of all scores is mean into number of scores. उसने पहले बोला है mean of 35 observations is 20। यार ये एक काम करो, स्कोर्स के जगह पे ऑब्जर्वेशन लिख दो, जगह बहुत खाएगा लेकिन ऑप्शन नहीं है। कुछ बच्चे बोलेंगे अरे सर टीचर ने तो बोला है ऑब्जर्वेशन लिखने का, मार्क्स कटेंगे फिर टेंशन लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता उसको स्कोर बोले ऑब्जर्वेशन। तो ये हमने फॉर्मूला लिख दिया, sum of all observations is mean into number of observation. Mean कौन सा, जितने ऑब्जर्वेशन थे उसका मीन, ठीक है। तो देखो फर्स्ट लाइन उसने दिया हुआ है mean of 35 observations is 20, ठीक है। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस दिया है 35, मीन दिया है 20। तो सम ऑफ कितने ऑब्जर्वेशन है, 35 ऑब्जर्वेशंस हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं। तो लिख दो ऑल के जगह पे 35, तो यहाँ पे नंबर के जगह पे 35, मीन के जगह पे 20, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको वैल्यू मिल जाएगा। क्या आएगा, तो यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया sum of 35 observations will be equal to mean into number of observation. Number of observation तो 35 है, मीन क्या दिया था, इनका मीन था 20। देखो द मीन इज 20, ये पूरे 35 नंबर्स का मीन है 20, तो यहाँ पे लिख दिया 20। तो ये 20 इंटू 35 क्या आ जाएगा, 35 टू जार होता है 70, एंड ये 0 एक है वो एक्स्ट्रा आ जाएगा ना। चेक कर लो यहाँ पे, देखो 35 टू जार टू फाइव जार टेन, टू थ्री जार सिक्स प्लस वन सेवन, तो 35 को 2 से मल्टीप्लाई किया तो 70 आया, ये 0 डाल दिया। ये हो गया सम ऑफ 35 ऑब्जर्वेशंस। अभी उसने और क्या दिया, उसने फर्स्ट 18 ऑब्जर्वेशंस भी दिया, तो हम लोग इसके बारे में भी सेम चीज लिख सकते हैं और सम ऑफ लास्ट 18 ऑब्जर्वेशंस भी उसी में से निकाल सकते हैं। तो कैसे आ जाएगा देखो ये, तो यहाँ पे sum of first 18 observation, sum of last 18 observation, देखो फॉर्मूला सेम होगा, mean into number of observations, 18 observation इसलिए 18 से मल्टीप्लाई करेंगे, 18 ऑब्जर्वेशन इसलिए 18 से मल्टीप्लाई करेंगे। फर्स्ट 18 ऑब्जर्वेशंस का मीन क्या है वो यहाँ पे लिख देंगे, mean of first 18 observations is 15, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे 15, ठीक है। सम ऑफ लास्ट 18 ऑब्जर्वेशन, तो लास्ट 18 ऑब्जर्वेशंस का मीन क्या है देखो यहाँ पे, mean of last 18 observations is 25, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे 25। ओके, मल्टीप्लाई करके चेक करो, 18 इंटू 15 क्या आ जाएगा देख लो यहाँ पे, 15 एट ज़ार वन ट्वेंटी, फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन प्लस ट्वेल्व आ जाएगा 27, तो आ गया 270, तो यहाँ लिख दिया 270। और 25 इंटू 18 क्या आएगा, 25 इंटू 18, 25 एट ज़ार टू हंड्रेड, ट्वेंटी इधर, ट्वेंटी फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी, फोर्टी फाइव, तो 450, तो यहाँ पे लिख दिया 450। ओके, अभी हमको मिल गया sum of first 18 observations and sum of last 18 observations, ठीक है। अब अच्छे से ये डायग्राम को फिर से देखो, ये मैं ये 18 ऑब्जर्वेशन का जो सम है पिंक कलर वाला वो कितना है, 270। ठीक है, चाहिए तो ये इरेज कर रहा हूँ, देख लो एक बार। ये 18 ऑब्जर्वेशंस का सम कितना आ रहा है, 270। तो इसका सम है 270। वैसे ही ये वाले जो 18 ऑब्जर्वेशंस है पीछे से 18, उनका सम कितना आ रहा है, 450। आपको क्या फाइंड करना है, आपको एटीन्थ नंबर जो यहाँ पे एक नंबर है बीच में वो फाइंड करना है। अब देखो 270 में भी ये नंबर आ रहा है, 450 में भी ये नंबर आ रहा है। ठीक है, आपको पता है कि ऑल 35 सबको ऐड करोगे तो क्या आता है टोटल, देख लो यहाँ पे, जब आप सबको ऐड करोगे तो आपका टोटल 35 ऑब्जर्वेशन का आता है 700। तो इनका सम है 700, ये पूरे का। ठीक है, अभी अगर आपने ये 270 और ये 450 ऐड किया तो ये पूरा तो मिल ही जाएगा आपको, लेकिन आपको दिख रहा है ये 270 और 450 में, ये 270 में भी ये 18 नंबर आएगा और ये 450 में भी आएगा, तो ये नंबर दो बार आ जाता है, दो बार हमको वो नंबर नहीं चलेगा। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये पूरा जो 700 है टोटल, ओके, उसमें से हम लोग ये चीज को यूज करके 18 नंबर निकालेंगे। कैसे देखो, अगर आपने ये 270 को और 450 को ऐड कर दिया तो ये 18 नंबर दो बार आएगा। मुझे पूरा टोटल नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ ये 18 नंबर चाहिए। ठीक है, तो 270 और 450 को ऐड किया तो 18 नंबर दो बार आएगा। मुझे ये सब भी निकालना है, ये सब भी निकालना है, मुझे सिर्फ 18 चाहिए। ये 700 में ये सब तो है ही, ये सब भी है ही और 18 भी है ही। तो अगर इसको और इसको ऐड किया तो 18 दो बार आ रहा था, फिर उसमें से ये 700 सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ये सब कचरा निकल गया, ये सब कचरा निकल गया और 18 नंबर दो बार आ रहा था, 700 में एक बार आ रहा है तो एक बार वो कट जाएगा, तो बचेगा क्या, खाली एक बार 18 नंबर बचेगा। अच्छे से देखो, ये पूरा सम फिर ये पूरा सम, ये दोनों चीज आपने ऐड करी तो आपको एक कुछ तो मिल रहा है, उसमें ये 18 नंबर दो बार आ रहा है। मुझे कैसे पता चलेगा कि वो 18 नंबर क्या है? तो मैं क्या करूंगा, ये पूरा जो ऐड किया मैंने उसमें से 700 जो है मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, तो क्या होगा, ये पूरा ऐड किया, 700 माइनस किया तो ये कचरा तो कट जाएगा, 700 में ये भी था, ये कचरा भी कट जाएगा और 18th भी कटेगा, लेकिन 18 दो बार था तो एक बार कटेगा, तो सिर्फ एक ही 18th बचेगा और वही होगा हमारा 18 नंबर।
आया समझ में क्या किया? दो बार आ रहा था दोनों में ऐड करने में, इसलिए हमने 700 उसमें सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो अगर मुझे एटीन नंबर निकालना है तो मैं क्या बोलूंगा, eighteen number will be equal to sum of first 18 observation plus sum of last 18 observation minus sum of all 35 observations. ठीक है, तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया ये sum of first 18 observations plus sum of last 18 observation minus sum of all 35 observation. Sum of first 18 क्या है 270, लास्ट 18 है 450, तो यहाँ पे लिख दो 270 प्लस क्या आ जाएगा 450 माइनस क्या करना है हमको, सम ऑफ ऑल 35। देखो sum of all 35 observation is 700, तो यहाँ पे माइनस 700 करना है। क्या आ जाएगा ये, जब आप इसको ऐड करोगे 5 प्लस 7 12, 1, 3 प्लस 4 7, 0 के जगह 0, 720 माइनस 700, ये 700 तो ऐसे ही कॉपी किया ना, 720 माइनस 700 क्या आ जाएगा, आ जाएगा 20। तो ये जो 20 है ये है अपना एटीन्थ ऑब्जर्वेशन। आया समझ में? ये डायग्राम एक बार अच्छे से देखा ना तो बहुत सही समझ में आएगा। अगर नहीं समझ में आया तो एक इजी एग्जाम्पल लेके समझाऊं क्या, जिसमें आपको मैं नंबर्स लेके बताऊं। ऐसे करना है, चलो वैसे करते हैं, थोड़ा टाइम लगेगा, लंबा लेक्चर हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि डिफिकल्ट है। लंबा लेक्चर इसलिए हो रहा है ताकि आप लोग ये रट्टा ना मारे। बहुत बच्चे सीधा बाय हार्ट कर लेते हैं कि अरे फॉर्मूला है, रट्टा मार लेंगे, टेक्स्ट बुक में से ही क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम में हो जाएगा। जिंदगी भर रट्टा मार के सब कुछ नहीं कर पाओगे। तो इसका मैं एक ईजी एग्जाम्पल लेके आपको बताता हूँ। चलो यहाँ पे ये 5 नंबर दिए हुए हैं, ठीक है, लेकिन ये आपके पास क्वेश्चन में दिए नहीं है। यहाँ पे देख लो बीच में क्या है, 6 है। मैं ये इरेज कर रहा हूँ, लास्ट में फिर से उसको मैं लेकर आऊँगा। और ये टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन नहीं, ये नया क्वेश्चन दिया है। Mean of first 3 observation is 10, mean of last 3 observation is 7। Total 5 number थे ना, 1 2 3 4 5। देखो यहाँ पे 1 2 3 4 5, उसमें से फर्स्ट 3 ऑब्जर्वेशंस का मीन है 10, लास्ट 3 ऑब्जर्वेशंस का मीन है 7 एंड ऑल 5 का मीन है 9। ठीक है, तो ये आपको 3 चीजें दी हुई है। सम ऑफ फर्स्ट 3 ऑब्जर्वेशन कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला क्या था, mean multiplied by number of observations. Mean क्या दिया हुआ है 10, तो 10 डाल दिया, 10 इंटू 3 आ जाएगा 30। वैसे ही सम ऑफ लास्ट 3 ऑब्जर्वेशंस क्या आएगा, mean into 3, sum of last 3 observation में मीन डालेंगे 7 इंटू 3 आ जाएगा 21। सम ऑफ ऑल 5 में मीन ऑफ 5 ऑब्जर्वेशन डालेंगे तो मीन की जगह पे 9, 5 की जगह पे 5 एंड 9 5 आर 45। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको थर्ड ऑब्जर्वेशन निकालना है जो बीच में है ना, वो टोटल 5 थे यहाँ पे नंबर, 1 2 3 4 5, ये जो बीच में नंबर है ना तीसरा, वो निकालना है। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे, पहले 3 ऑब्जर्वेशन और लास्ट 3 ऑब्जर्वेशन को ऐड कर देंगे। देखो यहाँ पे अगर 5 नंबर है तो जो तीसरा नंबर है वो यहाँ पे होगा, उसके आगे दो नंबर होंगे, उसके पीछे दो नंबर होंगे, ठीक है। कौन से दो नंबर नहीं पता, कितने हुए देखो, दो, फिर तीसरा नंबर, फिर बाकी दो नंबर, ठीक है, ऐसा ही होगा ना। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग वो ऐड कर देंगे। ओके, अब देखो यहाँ पे, तो हम लोग ये पहला तीन और आखिरी तीन ऐड करेंगे और उसमें से ये फाइव ऑब्जर्वेशन माइनस करेंगे। क्यों? बिकॉज देखो थर्ड नंबर, उसके आगे दो नंबर, उसके पीछे दो नंबर। फर्स्ट थ्री ऑब्जर्वेशन में ये आ गया, लास्ट थ्री ऑब्जर्वेशन में ये आ गया, दोनों को ऐड किया तो दिख रहा है थर्ड नंबर दो बार आया। फिर पांचों का सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ये कचरा भी कट गया, ये कचरा भी कट गया और थर्ड भी एक बार कट गया। तो थर्ड दो बार था तो उसमें से एक बार कट गया तो एक थर्ड बचेगा ना खाली, तो वही आ गया यहाँ पे। तो यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया thirty plus twenty one minus forty five, ये हो जाएगा fifty one minus forty five आ जाएगा सिक्स, ठीक है। अगर मैंने आपको नंबर दिखाए तो यहाँ देखो क्या था, थर्ड नंबर सिक्स था ना। आपको अगर मीन कैलकुलेट करना है, आप ये तीन को ऐड करके देखो, आपको समझ में आएगा। तो आपको पांच नंबर दिए या थर्टी फाइव नंबर दिए, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। आपको बीच का नंबर निकालना है तो आप एकदम आसानी से निकाल सकते हो। कैसे किया देखो, sum of first three observations plus sum of last three observations. अब इसमें दिख रहा है ये सिक्स दो बार आ गया, फिर ये सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन उसमें से माइनस कर देने का, तो सिक्स दो बार आया था राइट। पहला ये कचरा भी माइनस होगा, ये कचरा भी माइनस होगा, ये भी माइनस होगा, लेकिन एक ही बार माइनस होगा। दो बार आया था ना, जब आपने इसको और इसको ऐड किया तो सिक्स दो बार आ गया था। जब आप पूरा वापस से माइनस करोगे तो सिक्स एक ही बार कट होगा, है कि नहीं? देखो एक बार फिर से एक बार बता रहा हूँ, sum of first three observation क्या होगा यहाँ पे, thirteen plus eleven plus six plus क्या था formula, sum of last three observations. तो sum of last three observations क्या आएगा, सिक्स प्लस थ्री प्लस ट्वेल्व, ये आएगा ना, थर्टीन इलेवन सिक्स पहला तीन, सिक्स थ्री ट्वेल्व लास्ट तीन। उसमें से हम लोग सम ऑफ ऑल फाइव निकाल देंगे, मतलब thirteen plus eleven plus six plus three plus twelve, ये पूरा निकाल देंगे। अब क्या होगा देखो, ये थर्टीन के साथ ये थर्टीन कट हो जाएगा, माइनस अंदर जाएगा तो माइनस हो जाएगा ना, थर्टीन के साथ थर्टीन कट होगा, इलेवन के साथ इलेवन कट होगा, ये थ्री के साथ ये थ्री कट होगा, ट्वेल्व के साथ ट्वेल्व कट होगा। ये सिक्स दो बार है, यहाँ पे जब ये माइनस सिक्स आएगा तो एक सिक्स कटेगा, लेकिन एक सिक्स तो बच जाएगा ना। अगर समझना है तो ऐसे देख लो, जब ये माइनस अंदर जाएगा तो ये सारी साइंस चेंज हो जाएगी, माइनस इंटू प्लस माइनस होता है ना। तो क्या आ गया देखो, यहाँ पे अगर मैं कट करूँ थर्टीन के साथ थर्टीन कट, इलेवन के साथ इलेवन कट, एक सिक्स के साथ एक सिक्स कट, थ्री के साथ थ्री, ट्वेल्व के साथ ट्वेल्व, ये बच जाएगा क्योंकि ये दो बार आया था, जब ये तीन लिए तब भी और ये तीन लिए तब भी, ठीक है। तो आप जब तीन तीन लोगे और बाद में उसमें से पूरा माइनस करोगे तो ये बेचारा अकेला बच जाएगा, तो हमको उसका वैल्यू मिल जाएगा।
समझा? पांच वैल्यू में इजीली समझता है ना। तो चलो ये पूरा सोल्यूशन देख लो एक बार, और ये डायग्राम दिमाग में बनाओ या उधर बनाओ, बट बनाओगे ना तो क्लैरिटी मिलेगी क्यों ऐसा हो रहा है। ठीक है, डन है। चलो नेक्स्ट करते हैं। ये मैंने छोटा सा एग्जाम्पल लेके भी आपको बताया और ये मैंने टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन सॉल्व करके बताया। चलो आगे बढ़ते हैं। टेंथ क्वेश्चन दिया है, the mean of five observations is 50। कोई तो पांच नंबर है, वो पांच का मीन फ्री में निकाल के दिया है, 50 आ रहा है। फिर जिसने वो मीन निकाला बोला यार इसमें से एक नंबर मुझे पसंद नहीं है, one of the observations was removed, उसने बोला इसका मुझे नहीं चाहिए, उसको निकाल देंगे। देखो पहले पांच नंबर थे, ठीक है, ये पांच का मीन कैलकुलेट किया तो 50 आया था। अब उसको कोई तो एक नंबर नहीं पसंद आया तो कितने नंबर हो गए, 1 2 3 4, चार नंबर हुए। अभी सम चेंज हो जाएगा ना, एक नंबर निकाला तो सम भी चेंज होगा, मीन भी चेंज होगा। कितने नंबर बचे, सिर्फ चार नंबर बचे। तो जब एक नंबर निकाल दिया तो मीन क्या हो गया, 45। अब ये 45 कितने नंबर का मीन है, सिर्फ चार नंबर का मीन है, ठीक है। पांच नंबर का 50 था, चार नंबर का 45। Find the observation which was remove, कौन सा नंबर निकाला वो आपको बताना है। तो वही अपना पुराना फॉर्मूला देख लो यहाँ पे, mean is equal to sum of all scores upon number of scores. इसमें से मीन का ये देखो, ये नंबर ऑफ स्कोर्स को यहाँ भेज दो तो क्या मिलेगा, सम ऑफ ऑल स्कोर्स, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको ऑलरेडी पता है। तो देखो अब क्या होगा नेक्स्ट, हम लोग निकालेंगे सम ऑफ ऑल स्कोर्स। क्या वैल्यू है, mean into number of scores. आपको चाहिए तो स्कोर्स के जगह पे ऑब्जर्वेशंस लिख सकते हो, लिख दो ऑब्जर्वेशन, मैंने स्कोर लिख दिया, अब मैं इरेज करके वापस नहीं कर रहा, लेकिन आप स्कोर्स के जगह पे ऑब्जर्वेशंस लिख देना, सेम होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आएगा नंबर ऑफ स्कोर्स कितना है, देखो 5 ऑब्जर्वेशन, तो इसके जगह पे हम 5 लिखेंगे, sum of 5 scores. Number of scores कितना होगा 5, और मीन कितना है 50। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पे, यहाँ पे मीन के जगह पे मीन, कितने स्कोर्स हैं 5, तो हम लोग क्या करेंगे, इधर 5 लिखा और नंबर ऑफ स्कोर्स भी 5 आ जाएगा। मीन कितना दिया हुआ है, मीन इज 50। देखो ऐसे मत बोलना कि मीन 5 है, mean of 5 observations is 50, mean कितना है इज 50, तो मीन के जगह पे 50 सब्स्टिट्यूट कर दिया। 50 इंटू 5 कैसे करेंगे, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव और जीरो के जगह 0, तो ये आ जाएगा आपको 250, ठीक है। अब ये सम ऑफ 5 ऑब्जर्वेशन, इसमें से ऑब्जर्वेशन कौन से कौन से मुझे नहीं पता, लेकिन पांचों को ऐड करूंगा ना तो 250 आएगा। अब उसने क्या किया, उसने मस्ती करी, एक ऑब्जर्वेशन को इसमें से निकाल दिया, तो वन ऑब्जर्वेशन रिमूव किया तो न्यू नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस क्या हो जाएगा, पहले 5 थे, अब 5 में से एक निकाल दिया तो नए नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हो जाएंगे 4।
अब चार का भी उसने मीन दिया हुआ है 45। अगर चार और उसका मीन 45 दिया है तो मैं सम ऑफ फोर स्कोर्स निकाल सकता हूं ना। अगर मुझे नंबर ऑफ स्कोर्स और मीन दिया है तो मैं सम निकाल सकता हूं। तो मैं नेक्स्ट क्या करूंगा, मैं बोलूंगा sum of four observation is equal to mean into four. अब ये मीन कौन सा आएगा, चार ऑब्जर्वेशन का मीन। क्या था चार ऑब्जर्वेशन का मीन? देखो यहाँ पे one of the observation was removed, मतलब चार बचे और उनका मीन आया 45। तो यहाँ पे मीन की जगह पे 45 सब्स्टिट्यूट कर दिया। 45 इंटू फोर मल्टीप्लाई करके देखो, four five are twenty, four five are sixteen plus two eighteen आया वन एटी। तो यहाँ पे लिख दिया वन एटी। ठीक है, अब उसने बोला है कि जो नंबर हमने निकाला वो बताना है। अब क्या होगा मुझे बताओ, ये पांच ऑब्जर्वेशन में पांच टोटल नंबर थे, ये चार में वो एक नंबर जो निकाल दिया था वो है। तो अगर मैं ये पांच में से ये चार का सम माइनस कर दूंगा तो जो नंबर बचेगा वही तो होगा ना फिफ्थ नंबर। क्योंकि देखो जो भी पांच नंबर थे, ठीक है, हो सकता है एक का नाम है अपलू, फिर बबलू, फिर चपलू, डपलू और ई, पांच नंबर ऐसे हैं। इसमें से लेट्स से मैंने सी निकाल दिया, तो यहाँ पे चार ऑब्जर्वेशन कौन से आएंगे, A plus B plus D plus E. अभी इसमें से आप ये माइनस करेंगे तो सिर्फ सी बचेगा ना। पांच ऑब्जर्वेशन में से चार निकाल दोगे तो जो एक बचा था, जो निकाला था, वो मिल जाएगा। तो फॉर्मूला क्या लिखेंगे हम लोग, observation which was removed is equal to sum of five observations minus sum of four observations. क्या आ गया, sum of five observations is 250, sum of four observation is 180। Calculate किया ना अभी 250 180 कितना आता है देखो, 250 माइनस 180 हो जाएगा 70। तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा 70, कि जो ऑब्जर्वेशन निकाला था उसका वैल्यू है 70। सेम यही फॉर्मूला यूज किया है। लॉजिक इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है, कैसे ये आया। पांच ऑब्जर्वेशन जो सम था वो पता है, फोर ऑब्जर्वेशंस का सम पता है, नंबर्स नहीं पता कौन से कौन से, लेकिन पांच का सम है और ये चार का सम है। इसमें से चार नंबर तो सेम ही है ना दोनों, खाली एक नंबर नहीं है, तो वो एक नंबर इसमें से माइनस कर देंगे तो आ जाएगा। ओके, तो ये हो गया इसका पूरा सोल्यूशन। चलो कॉपी कर लो नोटबुक में फटाफट से। डन। तो अभी अपना क्या क्या हो गया देखो, हम लोगों ने सेवेंथ सम कर लिया, नाइन्थ कर लिया एंड टेंथ कर लिया। ठीक है, अब इलेवेंथ वाला देखते हैं। There are forty students in a class, out of them fifteen are boys. चालीस में से पंद्रह बॉयज है, तो गर्ल्स कितने हुए, फोर्टी में से फिफ्टीन माइनस करो, ट्वेंटी फाइव गर्ल्स हो गए। ठीक है, the mean of marks obtained by boys is thirty three. Boys का अलग से मीन दिया है and that for girls is thirty five. Girls का भी एक अलग से मीन मार्क्स दिया है। Find out the mean of all students in the class. Boys girls नहीं, सबका साथ में मिला के चालीस बच्चों का साथ में मीन कितना आता है वो कैलकुलेट करने बोला। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, देखो कैसे सॉल्व करेंगे इसको।
तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिया है 40, नंबर ऑफ बॉयज दिया है 15, ठीक है। अगर नंबर ऑफ गर्ल्स निकालना है तो क्या आएगा, ये 40 में से 15 माइनस कर देंगे, 40 माइनस 15 आ जाएगा आपको 25। तो नंबर ऑफ गर्ल्स हो गई 25। अब mean of marks obtained by boys is 33, ठीक है। नंबर ऑफ बॉयज आपको पता है कि 15 है और उनका मीन आपको पता है कि 33 है। मीन वाला फॉर्मूला याद है ना, सम ऑफ ऑल स्कोर्स क्या आएगा, sum of all scores is equal to mean multiplied by number of scores. Sum of all scores, कितने स्कोर्स है बॉयज के, बॉयज यहाँ पे हमको पता है कि 15 है, तो 15 स्कोर्स, उनका मीन क्या है, मीन है 33, नंबर्स ऑफ स्कोर्स क्या है 15, ठीक है। तो इससे हम लोग को बॉयज का स्कोर मिल जाएगा। तो हम लोग कैसे लिखेंगे इसको, देखो mean of marks obtained by 15 boys is 33, ये तो दिया हुआ है। तो हम लोग बोलेंगे sum of marks obtained by 15 boys अगर मुझे निकालना है तो क्या होगा, जो भी उनका मीन है मल्टीप्लाइड बाय 15, वही फॉर्मूला है, sum of all scores is equal to mean multiplied by number of scores, ठीक है। 33 इंटू 15 सॉल्व करके देखो, 33 15, 15 3 ज़ा 45 4, 15 3 ज़ा 45 प्लस 4 49, तो आ जाएगा 495। वैसे ही गर्ल्स का करते हैं, सम ऑफ मार्क्स उसका निकाल लेंगे, mean of marks of 25 girls 35 दिया हुआ है, देखो यहाँ पे that for girls is 35 mean of marks. अगर नंबर ऑफ गर्ल्स पता है और उसका मीन पता है तो इनके सारे मार्क्स का टोटल निकालना तो बहुत ईजी है। Sum of marks obtained by 25 girls क्या होगा, वो हो जाएगा 35 जो भी मीन है into number of scores 25। 35 into 25 करके देखो, 25 five are 125, 25 three are 75 plus 12 87, तो आ जाएगा 875। अब उसने बोला है कि मुझे मीन ऑफ ऑल स्टूडेंट्स चाहिए, तो मुझे बताओ आपको 15 बॉयज को कितने टोटल मार्क्स मिले वो पता है, 25 गर्ल्स के मार्क्स पता है, तो अगर पूरे क्लास के पता करने हैं तो 15 बॉयज के मार्क्स और 25 गर्ल्स के मार्क्स ऐड कर दोगे तो पूरे क्लास के मार्क्स टोटल पता चल जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, total marks obtained by 25 girls and 15 boys, मतलब full class is equal to 875 plus 495। Add कर देंगे ना दोनों को, ऐड करो। क्यों ऐड करेंगे, बिकॉज ये टोटल गर्ल्स के मार्क्स है, ये टोटल बॉयज के मार्क्स है, दोनों ऐड कर दोगे तो पूरी क्लास के मार्क्स आ जाएंगे। तो 875 और 495 को ऐड किया, 5 प्लस 5 10, फिर 7 प्लस 1 8 प्लस 9 17, 1 9 प्लस 4 13, तो आपको मिलेगा 1370। अब ये टोटल मार्क्स मिल गए, ये नहीं पूछा, उसने बोला है find out the mean of all students in class. Mean का फॉर्मूला क्या है, सम ऑफ ऑल मार्क्स, मतलब total marks obtained by the class divide by number of students या नंबर ऑफ स्कोर्स। कितने बच्चे हैं, 25 और 15, टोटल कितना हुआ, 25 और 15 हुआ 40। देखो क्लास में दिया हुआ है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 40 है। तो मीन का फॉर्मूला लगाएंगे, क्या आ जाएगा मीन का formula, mean of all 40 students in class is equal to जो भी उनका टोटल मार्क्स है डिवाइड बाय 40। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे ये आप 0 और 0 कट कर सकते हो, फिर 137 को 4 से डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, थर्टीन माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा 1, ये 7 नीचे आएगा, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, वन डेसिमल डालेंगे, फिर इधर आ जाएगा 0, फोर टू ज़ार एट, टेन माइनस एट कितना हो जाएगा 2, फिर 0, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी ज़ीरो। क्या है आंसर 34.25। तो इधर हम लोग लिख देंगे 34.25 जो है वो है mean of all 40 students in class. खत्म, यही अपना मेन आंसर है, वही तो पूछा था, find out the mean of all students in the class. तो ये हमारा आ गया 34.25। देखा क्या किया, बॉयज और गर्ल्स का अलग अलग मीन दिया था, वो मीन से बॉयज का टोटल स्कोर निकाल लिया और गर्ल्स का टोटल स्कोर निकाल लिया। टोटल बॉयज और गर्ल्स का ऐड कर दूंगा तो क्लास का मुझे स्कोर मिल जाएगा, क्लास का मुझे मिल गया तो मीन निकालना तो आसान है, बिकॉज मुझे पता है क्लास में 40 बच्चे हैं, तो टोटल स्कोर को 40 से डिवाइड कर दिया एंड आंसर निकाल लिया 34.25। ये रफ वर्क आप लोग पीछे कहीं पे कर लेना, ठीक है। मैंने यहाँ पे बताया क्योंकि लोगों को प्रॉब्लम होता है कैलकुलेशन में, समझा? इजी है ना। तो आज हमने जो सारे क्वेश्चंस किए ना वो सिर्फ एक फॉर्मूले पे बेस्ड है। कौन सा फॉर्मूला था याद है ना? ये वाला formula, sum of all score is mean into number of scores. ये कहां से आया था? इसमें से ही आया था, सिर्फ यहां से इसको इधर अरेंज कर दिया, रीअरेंज करके ये फॉर्मूला निकाल लिया। तो क्वेश्चन देख के डरेंगे नहीं, उसको लॉजिकली सॉल्व करेंगे, समझेंगे कि क्या देने की कोशिश कर रहा है वो, और उसको हम लोग टैकल करके उसका आंसर निकालेंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर में मैंने आपको सेवेंथ, नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ करा दिया, एंड इसी के साथ हमारे मीन के जो क्वेश्चंस हैं, सिर्फ मीन वाले, वो सारे क्वेश्चंस हो गए। आप सोच रहे होंगे इतने बड़े-बड़े लेक्चर हो रहे हैं सिर्फ 4 क्वेश्चन के लिए। मैं ना आप, आप देखेंगे तो मैं छोटा-छोटा एग्जाम्पल लेके आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ, फिर मैं उसको आपके टेक्स्ट बुक के नंबर से रिप्लेस करके बता रहा हूँ ताकि आपको डिफिकल्ट ना लगे। डायरेक्टली हम लोग इतने बड़े-बड़े नंबर्स लेंगे तो आपको लॉजिक समझ में ही नहीं आएगा। आप फॉर्मूला रट्टा मारोगे और कर लोगे, आपको ऐसा लगता है कि रट्टा मार के आंसर तो आ ही रहा है, मुझे तो मैथ्स ईजी लग रहा है। लेकिन अगर एग्जाम में एक नंबर या एक स्टेटमेंट इधर उधर कर दिया तो आपका जो रटा हुआ है ना वो पूरा खराब हो जाएगा, कुछ काम नहीं आने वाला। इसलिए लॉजिक समझो, कॉन्सेप्ट समझो, फिर कोई भी क्वेश्चन आपको पूछा तो आपको आना चाहिए, ठीक है। तो आज का Lecture 2 यहीं पे खत्म करते हैं। अभी Lecture 3 में जो इसमें बाकी के क्वेश्चंस हैं ना वो बहुत ही ईजी है, वो हम लोग खत्म कर देंगे, ठीक है। अगर ज़रूरत पड़ी तो Lecture 4 भी लेंगे। आपको इसमें डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए, तो वो डाउट्स भी मैं सॉल्व कर दूंगा बाकी के लेक्चर्स में। ओके, चलो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी मीन का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो? इतना डिटेल में आपको मीन कोई नहीं सिखाने वाला।
बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं इसका नेक्स्ट लेक्चर अपलोड करूं या डाउट लेक्चर अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आपको इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूं और आप कमेंट आपके लिए मत कीजिए, मेरे लिए कीजिए, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है कि मैं जो सिखा रहा हूँ वो लोगों के समझ में आ रहा है, ठीक है। और जब आप डाउट्स उसमें पूछते हैं तो अगर बहुत बच्चे सेम डाउट पूछते हैं तो मैं उसका भी अलग से वीडियो बना देता हूँ। तो कमेंट्स में वो ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लग रहा है lecture. Thank you so much for watching this video.